हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छा होंगे। मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छा हूँ। फ्रेंड्स, मेरा नाम है Anjan Mahanti, medical solver YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक पर हम बात करेंगे ECG test को कब किया जाता है, और ECG test बहुत ही वाइटल टेस्ट है। सो इसलिए आप इस टॉपिक को बिना स्किप किए कम्प्लीटली वॉच कीजिएगा। फ्रेंड्स, शुरू करने से पहले आप सभी के पास एक बात बताना चाहूँगा कि अभी तक इस चैनल पर 80% कुछ इस तरह का लोग हैं जो हमारा चैनल को तो देखते हैं, चैनल का वीडियो को भी देखते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। उन सभी के पास एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा और नए नए जानकारी भी आप लोगों को मिल जाएगा। सो इसलिए चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। ECG test कब किया जाता है ये तो सबको पता होता है, आ, कम कम या ज़्यादा सबको पता होता है। जैसे कि ज़्यादा उम्र में ECG किया जाता है। ज़्यादा उम्र में क्या होता है कि हार्ट का कंडीशन एबनॉर्मल हो जाता है, सो इसलिए ज़्यादा उम्र में ECG किया जाता है। लेकिन ECG कभी-कभी कम उम्र में भी किया जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल की तरफ से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आप लोगों ने तो वाटर पंप देखा ही होगा। वाटर पंप का काम है वाटर को एक जगह से दूसरी जगह पाइप की मदद से पहुंचा देना। लेकिन मान लीजिए आपका जो वाटर पंप का जो पाइप होता है, उस पाइप में अगर आप ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करते हैं तो क्या होता है कि उस जगह में वाटर ठीक तरह से चल नहीं पाता है और मोटर पंप के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता है। ठीक इस तरह ही हमारा शरीर में भी एक मोटर पंप है जिसका नाम है हार्ट, और हार्ट का काम है ब्लड को एक जगह से शरीर का कोने कोने में ब्लड वेसल्स के माध्यम से पहुंचा देना। लेकिन मान लीजिए अगर इस जो ब्लड वेसल्स होता है, इस ब्लड वेसल्स के अंदर अगर कोलेस्टेरॉल, हमारा शरीर में कोलेस्टेरॉल ज़्यादा हाई हो जाने की वजह से ब्लड वेसल के अंदर कोलेस्टेरॉल जमा हो जाता है, ट्राइग्लिसराइड लेवल हाई हो जाने की वजह से ट्राइग्लिसराइड जमा हो जाता है, तभी क्या होता है कि उस जगह में क्या होता है कि जहाँ पर जमा हो जाता है उस ब्लड वेसल की मदद से क्या होता है कि ब्लड ठीक तरह से चल नहीं पाता है और हार्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता है। और हमारा हार्ट में चार चेम्बर होता है, ऊपर में दो चेम्बर होता है, उस चेम्बर का नेम है लेफ्ट एट्रियल, राइट एट्रियल, और नीचे का जो चेम्बर होता है, दोनों चेम्बर होता है, उसका नेम है लेफ्ट वेंट्रियम और राइट वेंट्रियम। ठीक है, सो चारों चेम्बर होता है और चारों चेम्बर में नीचे से नीचे का जो चेम्बर है उस चेम्बर का काम है कि ब्लड को नीचे की तरफ से जब ब्लड रहता है, यानी कि वेंट्रियम में जब ब्लड रहता है, लेफ्ट वेंट्रियम और राइट वेंट्रियम में जब ब्लड रहता है, तो वेंट्रियम का काम है कि ब्लड को पंप करके एट्रियल में पहुंचा देना। ठीक है, एट्रियल का काम है कि ब्लड को वहां से क्या करना है कि ब्लड को पंप की मदद से हमारा ब्लड वेसल्स के माध्यम से शरीर का कोने कोने में पहुंचा देना। सो हार्ट की हमारा जो शरीर में हार्ट है उसके अंदर कुछ इस तरह का सर्कुलेशन होता है, ब्लड हमारा शरीर में हार्ट की मदद से पूरा शरीर में सर्कुलेशन होता है। सो, मान लीजिए अगर कुछ हार्ट में कुछ डिजीज आ जाता है, जैसे कि हार्ट में अगर मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाता है, और कभी-कभी हार्ट में कभी-कभी ब्लॉकेज हो जाता है, हार्ट में कभी-कभी इन्फ्लामेशन हो जाता है, हार्ट में कभी-कभी सूजन आ जाता है, यानी कि हार्ट में कभी-कभी इन्फेक्शन देखने को भी मिलता है, और कभी-कभी हार्ट अटैक देखने को भी मिलता है, और भी बहुत सारा रीजन हो सकता है, ठीक है। सो अगर इस तरह रीजन का प्रॉब्लम होता है तो तभी ecg को किया जाता है, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि हमारा शरीर में जो ट्राइग्लिसराइड है, अगर ट्राइग्लिसराइड का लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तभी भी ECG test को किया जाता है। और ECG test को आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि मान लीजिए अगर आपका लेफ्ट साइड में, आपका लेफ्ट लेफ्ट साइड चेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, ज़्यादा दिन से पेन हो रहा है या कम हो रहा है, और आप बहुत ज़्यादा काम करने की वजह से क्या हो रहा है कि आपका हार्ट रेट कभी-कभी हाई हो जाता है, कभी-कभी लो हो जाता है, तभी आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को ECG test कर लेना चाहिए। और बहुत ही वाइटल टेस्ट है, क्योंकि टेस्ट करने की वजह से हार्ट का पूरा कंडीशन के बारे में पता चल जाता है। और कभी-कभी ECG ये किया जाता है कि उम्र देखने को नहीं मिलता है, वहाँ पर कम उम्र में भी किया जाता है, ज़्यादा उम्र में भी किया जाता है। जैसे कि सर्जरी के टाइम में, सर्जरी के टाइम में ECG इसलिए किया जाता है कि आपका हार्ट का कंडीशन नॉर्मल है या नहीं। अगर एबनॉर्मल है तो यानी कि ऑपरेशन करते समय क्या होगा कि आपका हार्ट रेट ज़्यादा हाई हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका हार्ट फेलियर हो सकता है। सो इसलिए सर्जरी के समय भी ECG किया जाता है। सो, इसलिए फ्रेंड्स ECG बहुत ही वाइटल टेस्ट है। अगर आपको इन सारा अगर कोई सिम्टम्स देखने को मिलता है तो आप इस टेस्ट को कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही वाइटल टेस्ट है। और ECG करने के बाद आपको हार्ट के बारे में सब कुछ डिटेल्स में पता चल जाएगा। सो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा कि ECG test को कब किया जाता है। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो वीडियो के लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। और आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver. हो सके यहाँ पर आपके साथ चैट भी हो सकता है, सो इसलिए इंस्टाग्राम पर आप ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का इस टॉपिक को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.